नमस्कार, capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। विपक्ष में पीएम पद की दावेदारी को लेकर मचे घमासान के बीच Rahul Gandhi मैदान छोड़कर भाग खड़े हुए हैं। खबर है कि आयुर्वेद उपचार के लिए Rahul Gandhi केरल के मलप्पुरम जिले में arya vaidya shala kottakkal पहुंचे हैं, जहां वो सुकून से अपना अच्छा खासा वक्त भी बिताएंगे। कुछ दिनों तक वहीं रहेंगे। बताया तो जा रहा है कि Rahul Gandhi डॉक्टरों से सलाह लेने के लिए kottakkal स्थित arya vaidya shala पहुंचे हैं, जहां वो अपने घुटने का इलाज कराएंगे। पर सवाल ये है कि क्या वाकई वो अपने घुटने का इलाज कराने गए हैं या कोई और वजह? क्योंकि अभी इतना महत्वपूर्ण वक्त विपक्ष के लिए है। विपक्ष हर दिन चुनाव को देखते हुए रणनीति बना रहा है, संसद का मानसून सत्र भी चल रहा है। ऐसे में Rahul Gandhi को अचानक से क्या हो गया, कहां गायब हो गए हैं? आज इसी सवाल पे चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
कहाँ अचानक से चले गए Rahul Gandhi?
देखिए, Rahul Gandhi नॉन सीरियस व्यक्ति हैं, पॉलिटिकली नॉन सीरियस है, क्योंकि उनके सहयोगियों ने ये बातें कही है। अभी तक उनका राजनीतिक इतिहास, जब से वो राजनीति में आए हैं तब से देख लीजिए, हर बड़े मौके पर वो गायब नजर आएंगे। जब चुनाव का समय आएगा तो Rahul Gandhi कहीं विदेश में चले जाएंगे घूमने के लिए। जब कोई रैली करनी होगी तो डेट बढ़वा देंगे। और ये बातें जो सीरियसनेस की है, ये सबसे बेहतर तरीके से असम के चीफ मिनिस्टर हेमंता विश्व शर्मा ने कहा। हेमंता विश्व शर्मा ने पिछले दिनों कहा कि जब उनसे पूछा गया कि आपने पार्टी क्यों छोड़ दी और Rahul Gandhi से आपको क्या दिक्कत है, तो उन्होंने कहा कि Rahul Gandhi से दिक्कत नहीं है, बल्कि Rahul Gandhi खुद में एक दिक्कत है। वो सीरियसनेस ही नहीं दिखाते हैं, उनमें गंभीरता का अभाव है। तो कैसे अभाव है? क्योंकि उन्होंने बताया कि जब वो मिलने के लिए जाते थे, पहले तो मिलने के लिए समय ही बहुत मुश्किल से मिले, और जब वो बात कर रहे हैं नॉर्थ ईस्ट की पॉलिटिक्स को लेकर, असम में कैसे Congress आगे बढ़ेगी, पूरे नॉर्थ ईस्ट में Congress की क्या स्थिति रहेगी, दस मिनट के अंदर Rahul Gandhi जॉगिंग पर चले जाते हैं और वेट करने के लिए कह दिए। उसके बाद आधा घंटा के बाद आए, कुछ समय के बाद बात करते करते बीच में चले जाते हैं अपने दूसरे कमरे में। उन्होंने कहा कि ये इतना अनसीरियस व्यक्ति गंभीर हो ही नहीं सकता, राजनीति में ऐसे अगंभीर लोगों की कोई जरूरत नहीं है। अब समझ लीजिए कि इस समय कितना क्रूशियल समय है अभी विपक्ष के लिए, जबकि विपक्षी एकता की दो बैठकें हुई हैं, तीसरी बैठकें बैठक मुंबई में होने वाली है, और ये बैठक जो है वो बंद कमरे के बाहर घमासान मचा हुआ है। कमरे से निकलने के बाद ही एक एक पार्टी है जो चैलेंज कर रही है Congress को। जैसे ही मीटिंग खत्म हुई, लालू यादव और नीतीश कुमार अपने फ्लाइट पकड़ के चले गए पटना।
और बात उठी कि क्या लालू नीतीश नाराज हैं, उन्होंने इंडिकेट किया कि नाराजगी का क्या मतलब होता है, क्योंकि जो बेंगलुरु की बैठक हुई उसमें centre of attraction Sonia Gandhi, Rahul Gandhi और ममता बनर्जी थे। जो नीतीश कुमार महीनों तक अलग-अलग लोगों से, नेताओं से मिल-मिलकर विपक्षी एकता के सूत्रधार बनने की कोशिश किए, यहां तक कि नवीन पटनायक से मुलाकात की, ममता बनर्जी से मुलाकात की, अलग-अलग नेताओं से मुलाकात करके एक मीटिंग तय किया, जिसके बाद आगे मीटिंग शुरू हुई कि अब विपक्षी एकता शुरुआत होगी। और जब उस नेता की कोई बात ही नहीं सुनोगे, जब वो नाम की बात कर रहे हैं उसमें भी इंटरफेयर कर रहे हो कि आपकी बात में कोई लॉजिक नहीं है, तो वो कैसे आपके साथ रहेगा। अब देखिए उसके बाद नीतीश कुमार के नेता ही कह रहे हैं कि पीएम पद की दावेदारी तो नीतीश कुमार की है। एक दिन पहले ही ममता बनर्जी के नेता कहते हैं कि पीएम पद की दावेदारी ममता बनर्जी की है। Congress बैकफुट पर है, इसलिए वो अनाउंस नहीं करता है कि कोई पीएम पद का हमारा दावेदार है। लेकिन जो पूरी कवायद की जा रही है ये Rahul Gandhi के लिए की जा रही है। Congress में Rahul Gandhi ही अभिनेता हैं, इसलिए एक ऐसे बुजुर्ग व्यक्ति को Congress का अध्यक्ष बनाया गया। इतने युवा नेताओं के रहते हुए, गांधी परिवार में ही प्रियंका गांधी के रहते हुए एक ऐसे बुजुर्ग नेता को बनाया गया Congress अध्यक्ष जो कभी दावेदारी ही नहीं कर पाए पीएम पद के लिए। 80 साल से ज्यादा का व्यक्ति पीएम पद का दावेदार क्या होगा, वो रिटायरमेंट के उम्र में चले गए हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। अब ऐसे क्रूशियल समय में जबकि विपक्षी पार्टी के बीच घमासान मचा हुआ है, Rahul Gandhi को बैठ के स्ट्रेटजी बनानी चाहिए, तो वो इलाज करवाने के लिए गए हैं। और वो जो इलाज की बात की जा रही है कि घुटने का इलाज है, लगता नहीं है कि सिर्फ घुटने का इलाज करवाने गए।
सवाल वही है कि क्या अचानक से इतनी गंभीर समस्या आ गई कि अचानक से वो भी बताया जा रही है, जा रहा है कि काफी लंबा वक्त वो वहां पे बिताएंगे, ऐसी क्या दिक्कत हो गई या समस्या इतनी गंभीर कैसे हो गई कि अचानक से गायब हो गए?
अगर इसको जोड़ा जा रहा है कि Bharat Jodo Yatra में ये इतने दिनों तक पैदल चले, इतने किलोमीटर चले, अब उम्र भी हो गई है, भले ही Congress में ये बताते रहे कि अभी युवा नेता युवा नेता 50 प्लस के हो गए हैं, तिरपन साल के, घुटने में दर्द हो गए क्योंकि वो पैदल चले। ये बता रहे हैं लोगों को कि Bharat Jodo Yatra में इतनी मेहनत की Rahul Gandhi ने कि घुटना उनका खराब हो गया है, जिसका इलाज करवाने के लिए, जो प्राकृतिक इलाज नेचुरोथेरेपी करवाने के लिए ये आयुर्वेद शाला में गए हैं। लेकिन उसके अलावा भी बड़ी बातें हैं। इनको जो सलाह दी जा रही थी, इनके उसी सीरियसनेस, पेशेंस की बात उठ रही है कि जिस पर हम लोगों ने अभी चर्चा की कि Rahul Gandhi इतने उतावले क्यों होते हैं, हमेशा कुछ गलतियां क्यों करते हैं, Rahul Gandhi के अंदर पेशेंस क्यों नहीं है, किसी मुद्दे को लेकर गंभीरता क्यों नहीं है। आखिरकार मीटिंग के अंदर भी Rahul Gandhi का यह स्वभाव है जो दिखता है लोगों को। पिछले दिनों इन्होंने राजस्थान के नेताओं से मुलाकात की, महाराष्ट्र के नेताओं से मुलाकात की, उत्तराखंड के नेताओं से मुलाकात की। हर मीटिंग में Rahul Gandhi को रखा गया इसलिए कि आप आगे की मीटिंग के लिए तैयारी कीजिए, पृष्ठभूमि तैयार करना था, क्योंकि इनके अंदर क्षमता ही नहीं है कि एक दो घंटे तक मीटिंग में बैठ सके। ये उतावले किस्म के नेता हैं और इसलिए अभी कुछ समय के लिए प्राकृतिक चिकित्सा की जरूरत है।
जी।
ये मानसिक इलाज करवाने वाले लोग हैं जिनके मानसिक इलाज के लिए, मानसिक बीमारियों के इलाज के लिए वहां पर भेजा गया है।
तभी तो लोग कटाक्ष कर रहे हैं कि Rahul Gandhi को सबसे पहले अपने दिमाग का इलाज कराना चाहिए।
बिल्कुल दिमाग का ही इलाज कराने वो गए हैं, ये कटाक्ष नहीं है। लोग इसे कटाक्ष बना रहे हैं, वो दिमाग का ही इलाज कराने गए हैं। जैसे अरविंद केजरीवाल को देखिए, अरविंद केजरीवाल भी ऐसा ही उद्वेलित टाइप का इंसान है जो हर कुछ समय के बाद अपना गिरगिट की तरह रंग बदलता रहता है। अरविंद केजरीवाल सीएम बनने से पहले हमेशा खांसता रहता था। खांसने के बाद क्या हुआ, कुछ दिन के लिए इलाज कराने के लिए गया बेंगलुरु, ये सरकारी पैसे पर। केजरीवाल की तो पूरे गैंग में ही ऐसे लोग हैं, जैसे गोपाल राय, उससे पहले जब चुनाव लड़ने से पहले, मंत्री बनने से पहले सालों तक एक बीमारी पाल के बैठे थे, जैसे ही मंत्री बने सरकारी पैसे पर तत्काल इलाज करवा लिया और प्राइवेट हॉस्पिटल में सर्जरी करवाई। ऐसे कई नेता आम आदमी पार्टी के हैं जो मंत्री बनने के बाद अपनी पुरानी बीमारियों का इलाज करवाना शुरू किए, ये सरकारी संसाधनों से। लेकिन केजरीवाल हमेशा जो जाते हैं वो विपश्यना करने जाते हैं। विपश्यना सेंटर पर केजरीवाल किस बात के लिए जाते हैं? शांति के लिए, अपने आप को में सुधार के लिए, क्योंकि इन्हें लगता है कि इनके अंदर भी कुछ समस्याएं हैं। दूसरे की बात नहीं सुनना। जो भी पुराने अरविंद केजरीवाल के साथी सहयोगी हैं, जो इनका साथ छोड़ चुके हैं, वही हकीकत बताएंगे। जो अभी साथ में है वो तो चापलूस है, वो कभी भी हकीकत नहीं बता सकता। और हर व्यक्ति ये बताता है कि केजरीवाल मीटिंग में किसी को बोलने नहीं देगा, किसी की बात नहीं सुनेगा। अगर एक शब्द भी उसके खिलाफ हो गया तो वो आग बबूला हो जाता है। वही दिमागी परेशानियों का इलाज करवाने के लिए वो विपश्यना सेंटर जाता है। उसी तरीके से Rahul Gandhi के अंदर भी वही बीमारियां हैं। कहीं ना कहीं Rahul Gandhi के अंदर पेशेंस का अभाव, धैर्य नहीं है, गंभीरता नहीं है। ये हर मुद्दे पर ऐसे ही इनकी जुबान फिसलती रहती है, क्योंकि जो आपके दिमाग में है वही जुबान पर आएगा। और दिमाग ही स्थिर नहीं है, अस्थिर है, अनस्टेबल है, तो फिर जुबान कैसे सही चल सकती है। तो यही कारण है कि अभी ये जो अंडरग्राउंड हुए हैं, ये जो बताया जा रहा है कि एक दो सप्ताह तक हो सकता है, जितना ज्यादा लंबा समय लगे, लेकिन ये घुटने के लिए नहीं हो सकता। ये दिमाग का इलाज करवाने गए हैं, ये शांति के लिए गए हैं। वहां पर इनको रखा गया है कि आप सब कुछ से दूर एक ऐसे केंद्र में जाएं जहां पर आपको ये लगे कि कुछ समय के लिए आपका दिमाग शांत होना चाहिए, स्टेबिलिटी आनी चाहिए, गंभीरता आपके अंदर आनी चाहिए। लेकिन अब तिरपन साल के उम्र में लोगों के दिमाग में जो पहले से भरा हुआ है, जो ईगो है अंदर से कि वो प्रधानमंत्री परिवार के हैं, वो जन्म लेते ही प्रधानमंत्री बन गए, चाहे आज बने, कल बने, परसों बने, ये उनके दिमाग में लग रहा है। उसी धारणा को भारतीय जनता पार्टी ने तोड़ा, पीएम मोदी ने तोड़ा है कि ये प्रधानमंत्री का पद है जो नेहरू गांधी खानदान के पास ही नहीं रहेगा, अब दूसरे लोगों के पास भी रहेगा। और इसीलिए Congress के साथ जो गठबंधन कर रही है पार्टियां, वो भी इस बात के लिए चैलेंज कर रही है। अचानक से कैसे हो गया ममता बनर्जी, नीतीश कुमार, अरविंद केजरीवाल जैसे नेता Congress को चुनौती दे रहे हैं कि प्रधानमंत्री हम बनेंगे। इसके पीछे भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ही भूमिका है। उन्होंने ही ऐसा माहौल तैयार किया जो बार-बार पीएम मोदी और अमित शाह कहते हैं कि Congress मुक्त भारत का मतलब Congress पार्टी के खात्मे से नहीं है, Congress के उस विचार से के खात्मे से है जिसका मतलब Congress को गांधी नेहरू परिवार की प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बना दी गई है। यानी Congress का मतलब उस परिवार से मुक्ति है जिसने पीएम पद पर अपने दावेदारी को स्थापित कर रखा है, जैसे ये राजशाही हो। और वही दौर चल रहा है कि अब छोटे-छोटे रीजनल पार्टियां जो है वो Congress को चैलेंज कर रही है कि तुम्हारी औकात क्या है। केजरीवाल कहते हैं तुम्हारी दो राज्यों में सरकार, हमारी दो राज्यों में सरकार, अब तीन राज्य में हो गई है Congress के पास। लेकिन अब चुनाव होने वाला है, वो तीन राज्य से खिसक के एक राज्य में रह जाएगी। तो बात यही है कि ये जो माहौल बदला है, ये जो चुनौतियां मिली है, व्यवस्थाएं बदली है, उसी का असर है कि Rahul Gandhi आज एकांतवास पे चले गए हैं। उनको भी महसूस होने लगा कि जो हम विदेशी कल्चर में पले बढ़े हैं, हमें भी हिंदुस्तानी कल्चर योग को अपनाना पड़ेगा, जो योग का विरोध करने वाले लोग हैं। ये हमेशा सैम पित्रोदा और Rahul Gandhi ने पिछले योग दिवस के अवसर पर भी मजाक बनाया था और इनको अब उसी के शरण में जाना पड़ रहा है अपने दिमाग के इलाज के लिए।
अफसोस, कुछ बीमारियां ऐसी होती है जिसका आप जितना भी इलाज करा ले वो बीमारी दूर नहीं होती।
बिल्कुल, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए। तो खबरों के मुताबिक Rahul Gandhi अपने घुटने के इलाज के लिए केरल पहुंचे हैं। वैसे पिछले साल सितंबर में केरल में अपनी Bharat Jodo Yatra के बाद Rahul Gandhi ने कई Congress नेताओं के साथ बातचीत में अपने घुटने के दर्द का जिक्र किया था। Congress की तरफ से कई इमोशनल वीडियो भी Rahul Gandhi के शेयर किए गए थे। अब वाकई Rahul Gandhi को कोई गंभीर समस्या है या कोई बड़ी दिक्कत है, ये तो आने वाले वक्त में ही सामने आएगा। आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।